तो बड़ी डिजने ने फिर से अपनी सारी मूवीज यानि कि अपनी सारी अपकमिंग मूवीज यानि कि अपनी M.C. की सारी अपकमिंग मूवीज की रिलीजिंग डेट को चेंज कर दिया है कई सारी movies pre-point होई है और दो बड़ी movies delayed हुई है भाई पोस्पाइड हो गई है तो अब हो कौन सी कौन सी movies है और उनकी actual releasing dates क्या है उनके पर फटा-फट बात करते हैं तो सबसे पहले बात करते है डेडबुल 3 की ओपर तो डेडबुल 3 की जो original release date थी वो थी November 8, 2024 लेकिन अब उसकी जो date है वो pre-point करके कर दी गई है May 3, 2024 अब बात करते है Captain America Brave New World Order की तो Captain America Brave New World Order की जो पहले की date थी वो date थी May 3, 2024 लेकिन अब उसे थोड़ा सा और एक महीना push करके कर है July 26, 2024 थोड़ा सा और आगे push कर दिया है अगली जो पिचर है वो है Thunderbolts की तो Thunderbolts की जो actual releasing date थी वो date थी July 26, 2024 लेकिन अब उसे थोड़ा सा और push कर दिया गया है और उसे कर दिया गया है December 20, 2024 पे अब देखो यह push किया है almost 2-3, almost 6 महीना आगे जादा push किया है तो अब बात करत अब बात करते हैं अगली जो दो बड़ी पिचर है जिनकी dates को और जादा डीले किया है और जादा पिचर को डीले किया है May भी CGI या और Improvisation के लिए तो वो है Avengers Kang Dynasty और Avengers Secret Wars तो Kang Dynasty की जो actual releasing date थी जो पहले की releasing date थी May 2, 2025 लेकिन अब उसे almost 1 साल आगे कर दिया गया है जिसकी actual releasing date है अब May 1, 2026 तो almost 1 साल का gap और आगे बढ़ा दिया है अब आगल जो लास्ट मूवी है वो है Avengers Secret Wars तो Secret Wars की जो पहले की releasing date थी वो थी May 1, 2026 लेकिन अब उसे almost 1 साल और बढ़ा दिया है May 7, 2027 आई भयंकर वेट होने वाला है भयंकर वेट करना पड़ेगा इन सभी बड़ी पिच्छरों के लिए तब तक तो दिमाग खराब हो जाएगा इन का theories बनाते बनाते